आज हम देखेंगे कि राजाराम मोहन राय का योगदान या आधुनिक भारत के जनक। राय का जन्म ऐसे कुलीन किंतु अनुदारवादी ब्राह्मण परिवार में हुआ था, जो अपनी जीवन दृष्टि में पूर्णतः परंपरावादी, पौराणिक व कर्मकांडी था तथा उनकी प्रारंभिक शिक्षा में आधुनिकता का अभाव था। राय के युग का भारत भी मध्ययुगीन धार्मिक अबुद्धिवादिता व सामाजिक कुरीतियों में डूबा हुआ था। राजनीतिक क्षेत्र में अस्थिरता व अराजकता थी और आर्थिक क्षेत्र में उत्पादन के परंपरागत साधनों का प्रचलन था। ब्रिटिश राज्य द्वारा बाध्यकारी रूप में भारत के राजनीतिक एकीकरण की जो प्रक्रिया अपनाई जा रही थी, वह न केवल राजवंशों व अभिजन वर्ग के लिए भी कष्टकारी थी। राय की विशेषता यह है कि ऐतिहासिक दृष्टि से वे प्रथम भारतीय थे जिन्होंने अपनी विशिष्ट बुद्धि व प्रतिभा द्वारा भारत में ब्रिटिश राज्य की स्थापना को एक यथार्थ और वास्तविक तथ्य के रूप में न केवल स्वीकारा, अपितु उन्होंने इस बात पर भी विचार किया कि भारत के पुनरुत्थान के लिए ब्रिटिश राज्य को एक उपयोगी साधन के रूप में किस प्रकार इस्तेमाल किया जा सकता है। आधुनिक भारत का अग्रदूत। <clears throat> पहला है बुद्धिवाद तथा आधुनिकतावाद के प्रतिपादक। राय के चिंतन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बुद्धि या बिंदु उनका बुद्धिवाद था, जिसके चारों ओर उन्होंने अपने धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक विचारों का ताना बाना तैयार किया। राय को प्रथम आधुनिकतावादी भारतीय होने का गौरव प्राप्त है। यह उल्लेखनीय है कि उनके लिए आधुनिकतावादी होने का अर्थ है पश्चिम की सभ्यता व संस्कृति का अंधानुकरण नहीं था, जैसा कि मैकियावेली आदि पाश्चात्य विद्वान चाहते थे। उनके लिए आधुनिकता का अर्थ ऐसे बुद्धि संगत व उपयोगी मूल्यों व दृष्टिकोणों को निसंकोच अपनाना था जो तत्कालीन भारत के उत्थान में सहायक हो। दूसरा, भारतीय पुनर्जागरण के अग्रदूत। भारत में ब्रिटिश शासन की स्थापना के साथ ही ईसाई धर्म का भी प्रचार प्रसार हुआ और ईसाई पादरी व अनेक ब्रिटिश विद्वानों द्वारा यह प्रचारित किया गया कि भारत के सामाजिक व राजनीतिक पतन के मूल कारण स्वयं हिंदू धर्म, संस्कृति एवं जीवन दर्शन में निहित है। इस प्रकार के प्रचार ने भा, अधिकांश भारतीयों में हीनता का भाव उत्पन्न किया और उनमें से कुछ को ईसाई धर्म अपनाने की एक यूरोपीय संस्कृति व जीवन मूल्यों का अंधानुकरण करने की प्रेरणा दी। वे प्राचीन भारतीय दर्शन, संस्कृति व जीवन मूल्यों से अत्यधिक प्रभावित थे। उनकी मान्यता थी कि प्राचीन भारत की महानता इन प्राचीन तथ्यों पर ही आधारित थी और यदि उनके युग का भारत धार्मिक, सामाजिक व राजनीतिक दृष्टि से घोर पतन की अवस्था में था तो इसका कारण स्वयं भारत का मूल हिंदू धर्म और उसमें मध्ययुगीन अज्ञान, अंधविश्वास व कुरीतियाँ थी जिन्होंने भारतीय जीवन के प्रत्येक पक्ष में विकृतियाँ उत्पन्न कर दी थी। राय ने इस मत पर बल दिया कि भारतीयों को पुनः एक बार अपनी महान धार्मिक, सांस्कृतिक व दार्शनिक विरासत के उन अंगों में मान्यताओं को अपनाना चाहिए जो उनके युगानुकूल उत्थान में सहायक हो। इस आधार पर उन्होंने भारत के पुनरुत्थान के लिए सर्वप्रथम पुनर्जागरण का संदेश दिया और इसी अर्थ में उन्हें भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है।
राय के पुनर्जागरण के संदेश में प्राचीनता के साथ ही आधुनिकता का भी संयोग दिखाई पड़ता है। <clears throat> राय की दृष्टि निरर्थक रूढ़ियों व प्रथाओं से धुंधली नहीं पड़ती। उनके उदार हृदय तथा उतने ही उदार मन ने उन्हें पूर्व को हीन मानने बिना ही पश्चिम देशों का संदेश स्वीकार करने की ओर प्रेरित किया। नेक्स्ट है धार्मिक क्षेत्र में योगदान। विश्व इतिहास में राय संभवतः ऐसे प्रथम विद्वान थे जिन्होंने विश्व के प्रमुख धर्मों का तुलनात्मक अध्ययन किया और उसमें निहित सामान्य सत्य को प्रकट किया। राय ने वेदांत का अनुकरण करते हुए ईश्वर की निराकार व एकेश्वरवादी धारणा को अपनाया। उन्होंने धर्म को एक आध्यात्मिक व नैतिक सत्ता के रूप में मान्यता दी और इस आधार पर एक ऐसे सार्वभौमिक धर्म की अवधारणा प्रस्तुत की जिसके नैतिक सिद्धांत विश्व के सभी मनुष्य द्वारा अनुकरणीय हों। उन्होंने धर्म के प्रति बौद्धिक व तार्किक दृष्टिकोण अपनाते हुए उनकी सामाजिक उपयोगिता पर बल दिया। इस दृष्टि से उन्होंने एक और धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत का समर्थन किया और दूसरी ओर धार्मिक कुरीतियों, अंधविश्वासों व पाखंडों का भी विरोध किया। राय ने भारत के उत्थान के लिए हिंदू धर्म में सुधारों की मांग प्रस्तुत की और इस दृष्टि से मूर्ति पूजा, अवतारवाद, कर्मकांड, बलि प्रथा आदि का विरोध किया। नेक्स्ट है सामाजिक क्षेत्र में योगदान। राय की गणना आधुनिक भारत के सामाजिक सुधारकों में की जाती है। उन्होंने भारतीय समाज में व्याप्त सामाजिक अन्याय व कुरीतियों के लिए पुरोहित वर्ग व कुलीन वर्ग को दोषी ठहराया। राय ने सामाजिक अन्याय व कुरीतियों के विरोध व अंत के लिए विभिन्न साधनों को अपनाया। उन्होंने प्राचीन धर्मशास्त्र की उदार व्याख्या प्रस्तुत की। सामाजिक संगठन के बारे में राय का दृष्टिकोण था उपयोगितावादी। इस दृष्टि से उन्होंने हानिकारक सामाजिक प्रथाओं एवं मूल्यों का विरोध किया। राय ने जन्म आधारित जा, जाति प्रथा, अस्पृश्यता, सती प्रथा, बाल विवाह, बहुपत्नी प्रथा, पर्दा प्रथा, भ्रूण हत्या आदि सामाजिक कुरीतियों का भी विरोध किया। राय ने स्त्रियों की शिक्षा तथा सामाजिक जीवन में उनकी भागीदारी के महत्व को प्रकट किया। उन्होंने युवावस्था वाली विधवाओं के पुनर्विवाह का समर्थन किया और इस दृष्टि से सह विवाह की व्यवस्था को स्वीकारा। आधुनिक भारत के महान शिक्षाविद <clears throat> राय ने तत्कालीन भारत में प्रचलित मध्ययुगीन भारतीय शिक्षा पद्धति का विरोध किया क्योंकि वह अपनी प्रकृति एवं उद्देश्यों से अनुदारवादी, परंपरावादी तथा संकीर्ण थी। उन्होंने इसके स्थान पर पाश्चात्य शिक्षा पद्धति का समर्थन किया क्योंकि इसके पाठ्यक्रम में प्राकृतिक विद्वानों या विज्ञानों को शामिल किया गया था। नेक्स्ट है आर्थिक क्षेत्र में योगदान। <clears throat> राय तत्कालीन भारत की आर्थिक दुर्दशा से दुखी थे, जबकि वे भारत को अतीत की भांति पुनः आर्थिक दृष्टि से संपन्न व समृद्ध राष्ट्र के रूप में देखना चाहते थे। उन्होंने भारत से धन निकासी, जमींदारों द्वारा किसानों के शोषण, कृषि भूमि की व्यवस्था, भारतीय कृषि के पतन, औद्योगिकीकरण की आवश्यकता, पूंजी की कमी, सरकारी व्यय में वृद्धि, भारत से निर्यात किए जाने वाले माल पर तटकर की मात्रा, रोजगार की समस्या, सरकार की लगान व कर नीति आदि पर गंभीर विचार प्रस्तुत किए।
राय के आर्थिक विचारों पर उनके उपयोगितावादी दृष्टिकोण का प्रभाव दिखाई पड़ता है। उन्होंने आर्थिक क्षेत्र में राज्य की हस्तक्षेप की नीति का समर्थन नहीं किया। उन्होंने भारत की कृषि व उद्योगों के विकास के लिए सरकारी पहल एवं सहयोग के महत्व को प्रकट किया। राजनीतिक क्षेत्र में योगदान। राय ने प्रत्यक्ष रूप से भारत में स्वराज की मांग को प्रस्तुत किया और इसलिए उन्हें स्वराज का अग्रदूत भी नहीं माना जाता, किंतु उन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद का अग्रदूत अवश्य कहा जाता है। राय पहले भारतीय हैं जिन्होंने भारत को मात्र एक सांस्कृतिक इकाई के रूप में नहीं, अपितु एक संपूर्ण राजनीतिक इकाई के रूप में देखा। वस्तुतः उन्होंने संपूर्ण भारत के संदर्भ में ही धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक चिंतन को प्रकट किया और उन्होंने एक राष्ट्र के रूप में भविष्य में भारत की एक ऐसी कल्पना प्रस्तुत की <clears throat> जो विश्व के विकसित व समृद्ध राष्ट्रों में अपना उचित स्थान पाने में समर्थ हो। राय मूलतः राजनीतिक चिंतन ही नहीं थे। राजनीतिक क्षेत्र में उनका सर्वोत्तम योगदान यही है कि उन्होंने राष्ट्रीय चेतना से शून्य भारत में राष्ट्रीय चिंतन की परंपरा शुरू की और राजनीतिक जागरण का प्रारंभ किया। उन्होंने निरंकुश व स्वेच्छाचारी शासन का विरोध करते हुए व्यक्ति की स्वतंत्रता का समर्थन किया। इस दृष्टि से उन्होंने लोकतांत्रिक व संवैधानिक शासन की प्रशंसा की और एक व्यवस्था के अंग के रूप में प्रेस व अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को आवश्यक बताया। विश्व बंधुत्व अंतर्राष्ट्रीयवाद का समर्थन। राय ने आध्यात्मिक आधार पर यह माना कि सभी राष्ट्रों के मनुष्य एक ईश्वर की संतान है। उनका मत था कि सभी राष्ट्र एक समुदाय और एक ही विश्व परिवार की शाखाएँ व उपशाखाएँ, अतः उनके बीच सहिष्णुता, सहयोग, एकता व बंधुत्व के संबंध होने चाहिए। <clears throat> राय ने मनुष्य के बीच जाति, धर्म एवं भाषा के आधार <clears throat> पर ही राष्ट्रीय आधार पर भेदभाव किए जाने का विरोध किया। <clears throat> राय ने विश्व बंधुत्व की धारणा के साथ ही अंतर्राष्ट्रीयवाद का समर्थन किया। वे राष्ट्र के बीच असहयोग, तनाव अथवा युद्ध के स्थान पर मैत्री, सद्भाव व शांतिपूर्ण संबंधों के पक्षधर थे। वे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार तथा राष्ट्रों के बीच तकनीकी ज्ञान के आदान प्रदान के भी समर्थक थे। उन्होंने मानव कल्याण व विश्व शांति की स्थापना के लिए विश्व स्तर पर राष्ट्रीय स्वतंत्रता की धारणा का समर्थन भी किया था। <clears throat> अंत में उपसंहार। आधुनिक भारत के सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक व राजनीतिक जागरण व उत्थान में राजा राम मोहन राय की भूमिका योगदान अनुपम है। ऐतिहासिक दृष्टि से वे प्रथम भारतीय थे जिन्होंने मध्य युग के अंधकार में डूबे हुए भारत को आधुनिक युग के प्रकाश का बोध दिया। विजेंद्रनाथ शील कहते हैं कि राय ने भारतीय राज व्यवस्था के प्राचीन व मध्ययुगीन तत्वों की आधुनिक अर्थ व उद्देश्य प्रदान किए। उन्होंने इन तत्वों का प्रतिनिधि शासन, जूरी द्वारा मुकदमे की परीक्षा तथा पेश की प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित किया। उन्होंने सर्वप्रथम भारत को एक राजनीतिक व राष्ट्रीय इकाई के रूप में स्वीकारा और अपने युग के भारत की विभिन्न समस्याओं पर गहराई से विचार किया तथा उनके समाधान प्रस्तुत किए। उनके विचारों ने आगामी लगभग डेढ़ सौ वर्षों तक भारत के सार्वजनिक जीवन के सभी क्षेत्रों को अत्यधिक प्रभावित किया। अपने इस योगदान एवं महत्व के कारण ही राज्य राय को आधुनिक भारत का जनक माना जाता है। Thank you.